सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं sunil verma dhyeya ias team की ओर से आपका स्वागत करता हूं ध्येय टीवी पर। हम बात करेंगे डेली कर्रेंट अफेयर्स के अपने एक खास सेगमेंट जिसका नाम है साप्ताहिक MCQ. इसमें कुछ मल्टी चॉइस क्वेश्चंस आपके सामने रखे जाएंगे जो इस पर आधारित होंगे कि आखिर जो हम डेली कर्रेंट अफेयर्स के वीडियो आप तक पहुंचा रहे हैं उनसे बनने वाले प्रश्नों को आप सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। स्वाभाविक है इनकी जो प्रकृति होगी वह upsc और साथ ही साथ स्टेट पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। उनसे मिलते जुलते प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर आप यहाँ पर प्रश्नों को बहुत आसानी से सॉल्व कर पा रहे हैं, आपके चेहरे की स्माइल अगर बनी रहती है, मान के चलिए आपका प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी सही डायरेक्शन में बढ़ रही है। आइए एक एक करके हम इन प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। पहला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, मैं उम्मीद करूंगा जैसे ही प्रश्न आए उसका सही उत्तर मुझसे पहले आपके पास हो। पहला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वो है ओबिकस सर्वे के संदर्भ में निम्न कथनों पर आपको विचार करना। पहला कथन, इसके माध्यम से आरबीआई मौद्रिक नीति को प्रभावित बनाती है अर्थात इफेक्टिव बनाती है, आपको पता होगा। कथन दो, आरबीआई इसमें एनएसएसओ का सहारा लेती है। अभी पता नहीं मुझे क्या है एनएसएसओ। कथन तीन, वर्ष 2012 से इसे सतत रूप से हर तीन माह में आरबीआई के द्वारा जारी किया जाता है। अब आपको बताना है उपरोक्त में से कौन सा कथन या कौन से कथन सही है। कोट आपके पास है, पहला ए एक दो तीन अर्थात तीनों कथन सही हैं, बी एक और दो अर्थात पहला और दूसरे कथन सही हैं, सी ऑप्शन है दो और तीन कथन सही हैं और डी केवल एक कथन सही है। I hope आपने आंसर डिसाइड कर लिया होगा कि इसका सिर्फ और सिर्फ पहला कथन सही है, अर्थात यह जो सर्वे किया जाता है इस सर्वे से प्राप्त डेटा के आधार पर आरबीआई क्या करती है, अपनी मौद्रिक नीति को इस रूप से समायोजित करती है जिससे आने वाले समय में हमारे देश में प्रोडक्शन का स्तर बढ़ सके। ज़्यादा इसकी व्याख्या नहीं करूंगा क्योंकि अगला प्रश्न भी इसी से जुड़ा हुआ। दूसरा जो कथन है इसमें आरबीआई एनएसएसओ का सहारा लेती है, बिल्कुल गलत है। और कथन तीसरा, वर्ष 2012 से इसे जारी नहीं किया जाता सतत रूप से, वर्ष 2008 से इसको जारी किया जाता है। तो यह कथन क्या है, साल के हिसाब से जो है कि गलत हो गया। और जो दूसरा कथन है कि एनएसएसओ का सहारा लेता है, इसके वजह से गलत हो गया। तो हमारे पास जो सही कथन बचा वह केवल एक है, इसलिए आंसर होगा डी। आगे बढ़ते हैं और वह है आपके पास इसी से जुड़ा हुआ दूसरा प्रश्न, ओबिकस सर्वे निम्न में से क्या-क्या शामिल नहीं होता है। अब आपको यह बताना है कि आखिर इसमें से शामिल क्या नहीं होता है, वो आप बताइए कि यह सर्वे यह देखता है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को कितना उत्पादन ऑर्डर प्राप्त हुआ है, आपको पता होगा। पिछले तिमाही में उत्पादन का कितना हिस्सा अभी बचा हुआ है, यह देखता है। तीसरा है मैन्युफैक्चरिंग और कृषि सेक्टर का कैपेसिटी यूटिलाइजेशन, यह देखता है। डी हाल ही में जारी सर्वे फोर्टी नाइन्थ था, अर्थात उनचासवां था। अब ओबिकस सर्वे में निम्न से क्या शामिल नहीं होता है आपको बताना है। तो देखिए शामिल नहीं होता, एक स्टेटमेंट आपको चुनना। इसमें क्या है, मैन्युफैक्चरिंग और कृषि सेक्टर का कैपेसिटी यूटिलाइजेशन जो का ये स्टेटमेंट है ये गलत है। यह इसलिए गलत है क्योंकि कृषि सेक्टर के कैपेसिटी यूटिलाइजेशन को इसमें नहीं देखा जाता। इसमें यह जरूर है कि कैपेसिटी यूटिलाइजेशन देखा जाता है, लेकिन किसका, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के उद्योगों का। कैपेसिटी यूटिलाइजेशन का मतलब है कि एक उद्योग जो उसकी क्षमता है उस क्षमता का कितना प्रयोग कर पा रहा है। पहला जो इसका है, यह सर्वे देखता है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को कितना ऑर्डर प्राप्त हुआ, ये बिल्कुल सही है। दरअसल इस सर्वे, ये जो सर्वे है इसका फुल फॉर्म ही क्या है, ओबिकस का मतलब होता है ऑर्डर बुक। यह ओबिकस तीन शब्दों को इसमें ध्यान दीजिए, ओबी जिसका नाम मतलब है ऑर्डर बुक, आई से जो है वहाँ होता है इन्वेंट्री, इन्वेंट्री का मतलब होता है कि कितना आपके पास सामान जिसका आपने उत्पादन किया था वो बिक नहीं पाया। और यहाँ पर सी यू का मतलब होता है कैपेसिटी यूटिलाइजेशन, और एस यहाँ पर डिनोट करता है किसको, सर्वे को। तो इस तरह से ये सभी चीज़ें हैं, लेकिन कृषि का इसमें कोई आउटपुट इनपुट नहीं जोड़ा जाता। इस तरह से आपका जो, अ, सी ऑप्शन है वो क्या हो गया, गलत हो गया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, वह है एपिडेमिक डिजीज एक्ट अठारह सौ सत्तानवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। फिर से करिए विचार। कथन एक है, इसे सबसे पहले महाराष्ट्र में फैले प्लेग से निपटने के लिए 123 साल पहले लाया गया था। अब आपको पता होगा। कथन दो है, 2018 में गुजरात में कालरा से निपटने के लिए, 2015 में चंडीगढ़ में मलेरिया और डेंगू से निपटने के लिए इसका प्रयोग किया गया था। कथन तीन है, हाल ही में संसद द्वारा संशोधन कर हेल्थ वर्कर्स की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। अब आपको क्या करना है, असत्य कथन का चयन करना है। तो असत्य कथन अगर आपको, अ, चुनना हो तो यहीं पर आप पहले, अ, कथनों को ही देख लीजिए। जैसा कि इसका लिखा है, इसे सबसे पहले महाराष्ट्र में फैले प्लेग से निपटने के लिए लाया गया था, बिल्कुल सही बात है, अठारह सौ सत्तानवे में इसको लाया गया था, वहाँ जो वहाँ प्लेग फैला था। और वर्ष 2018 में गुजरात में कालरा फैला था, तब गुजरात में इसको इफेक्टिव किया गया था। और 2015 में चंडीगढ़ में मलेरिया और डेंगू से निपटने के लिए इसको प्रारंभ किया गया था। सही है। आपने सुना होगा 2009 में भी, अ, जो है कि पुणे में स्वाइन फ्लू फैला था, उसके लिए इसका प्रयोग किया गया था। और अभी चूंकि यह एक्ट जो है कि covid 19 के कारण इफेक्टिव है, बावजूद इस पे क्या हो रहा था कि जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं, जो प्रशासन की टीम है, जो लोगों के पास जा रहे थे, उन पर हमले हो रहे थे। तो इसके कारण अभी एक अध्यादेश के माध्यम से संशोधन किया गया है, ना कि संसद द्वारा, क्योंकि संसद तो चल ही नहीं रही थी। तो इस तरह से स्टेटमेंट तीन क्या है, गलत है, और आपको चुनना था सिर्फ यहाँ पे असत्य कथन, ना कि सत्य कथन। तो असत्य कथन कौन सा है, सिर्फ और सिर्फ क्या है आपका डी वाला जो ऑप्शन है, केवल तीन यह गलत है और बाकी क्या है सब सही है। तो आंसर आपका होगा डी। आगे बढ़ते हैं, फेसबुक द्वारा जियो में किए गए निवेश के संदर्भ में असत्य कथन का फिर आपको क्या करना है, परीक्षण करना कीजिए। फेसबुक द्वारा जियो प्लेटफॉर्म में 9.99% हिस्सेदारी प्राप्त होगी, अर्थात फेसबुक द्वारा जो इसमें निवेश किया गया है इससे। बी ऑप्शन जो है वह जो आपका विकल्प है, दोनों मिलकर जियो पेमेंट सिस्टम विकसित करेंगे। कौन दोनों? फेसबुक और जियो प्लेटफॉर्म मिलकर। तीसरा जो ऑप्शन है, जियो इससे अपने अप, अपने आप को 31 मार्च 2021 तक जीरो नेट डेट कंपनी में बदल पाएगा। जीरो नेट डेट कंपनी से तात्पर्य ऐसी कंपनी से होता है जिसके ऊपर कोई कर्जा नहीं है। डी जो है, इससे फेसबुक अपने लासो ऐप को प्रमोट कर पाएगा। अब आपको बताना है इसमें से असत्य कथन कौन सा है। नो डाउट एक एक करके हम परीक्षण करें तो ये सही बात है कि फेसबुक द्वारा अभी क्या किया गया है, जियो प्लेटफॉर्म में 9.99% की हिस्सेदारी की गई है, बिल्कुल सही है। दोनों मिलकर जियो पेमेंट, जियो पेमेंट विकसित करेंगे, इस जो है कि स्टेटमेंट क्या है, गलत है। दरअसल पहले से ही व्हाट्सएप पेमेंट का जो विकल्प था, व्हाट्सएप ने इससे भारत सरकार से अनुमति मांगी थी, भारत सरकार ने इसकी अनुमति दे भी दी है और इस तरह से व्हाट्सएप अपना पेमेंट सिस्टम जो है कि विकसित करेगा, ना कि जियो। तो इस तरह से यह जो ऑप्शन है यह क्या है आपका गलत है। तीसरा जो है, इससे अपने आप को जो है कि जियो क्या करेगा, जीरो नेट डेप्ट कंपनी में बदल पाएगा, यह स्टेटमेंट सही है। और लासो जो है कि फेसबुक का ऐप है जो टिकटॉक के काउंटर में बनाया गया है, तो इसको प्रमोट कर पाएगा, ये भी सही। इस तरह से जो ऑप्शन बी है वह क्या है, गलत है और हमको चुनना था असत्य कथन, तो यह असत्य कथन कौन सा है, बी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। I hope जितनी तेजी से मैं आपको आंसर बता रहा हूं इससे ज़्यादा तेजी से आप खुद आंसर डिसाइड कर पा रहे हो, इसलिए मुझे जल्दी बताना पड़ रहा है कि थोड़ा सा समय का अभाव है। अब आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत अभी हाल में एक सूचना आई थी कि बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां चीन से बाहर जा रही हैं। इस संदर्भ में कथनों पर आप विचार कीजिए। कथन एक है कि भारत की अपेक्षा अधिकांश कंपनियां वियतनाम जा रही हैं। इसका एक कारण वियतनाम की मुद्रा का क्राउलिंग पेग सिस्टम के द्वारा नियमित होना है। मुझे नहीं पता है क्या होता है। कारण दिया गया है इससे वियतनाम में निवेश करने वाली कंपनियों के लाभ में कमी नहीं आएगी यदि उत्पादन बढ़ता है। अब देखिए कूट यहाँ पे थोड़ा सा आपका दिमाग खेल सकता है, वह है कथन सही है, कारण नहीं। का कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन जो है कि कारण कथन की व्याख्या नहीं करता। सी ऑप्शन है कथन कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी करता है। डी है कथन और कारण दोनों गलत हैं। अब आपको बताना है इसमें से क्या सही है। तो आइए एक एक करके फिर से मैं इनको आपके सामने लाता हूँ। देखिए कथन में क्या लिखा है, भारत की अपेक्षा अधिकांश कंपनियां वियतनाम जा रही हैं, बिल्कुल सही है। मैंने बताया भी था कि आपको वियतनाम में ऐसा क्या है, कि कौन कौन से कारण है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, स्किल्ड लेबर का हो, चीन से आ, कम दूरी का होना हो, चीन का जो वहाँ पे विकसित हुआ सप्लाई चेन है उसका लाभ लेना हो, ये तो थे ही थे। लेकिन जो क्रॉलिंग पेग सिस्टम है ये भी सही है। क्रॉलिंग पेग सिस्टम से तात्पर्य उस सिस्टम से होता है जिसमें मुद्रा के मूल्य में बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएशन नहीं होता। जैसे एक डॉलर का जो कीमत है, मान लीजिए भारतीय रुपए के संदर्भ में समझें तो कभी सत्तर, कभी साठ, कभी सतहत्तर रुपए नहीं होगा। इसमें क्या होगा, फिक्स रहेगा कि अगर पाँच से छः रुपए का ही फ्लैक्चुएशन होगा। इससे क्या होता है, जो निवेश करता है उनको यह डर नहीं रहता कि कोई करेंसी क्या होगा, अगर जो है कि कमज़ोर पड़ जाएगी या वहाँ पर जो कि मुद्रा का अवमूल्यन हो जाएगा तो हमको जो है कि घाटा होगा। ये कैसे घाटा होता है, मैंने इसी नाम से वीडियो बनाया, उसमें समझाया। यहाँ पे मैं समझाऊंगा तो कम से कम इसी को समझाने पाँच से छः मिनट लग जाएंगे। इस तरह से कथन बिल्कुल सही है और उसके बाद कारण भी बिल्कुल सही है। क्या कि इससे वियतनाम में जो निवेश करेगा उसको पता है कि जब वहाँ की मुद्रा का बहुत ज़्यादा अवमूल्यन नहीं होगा, अर्थात वो कमज़ोर नहीं होगी, तो उनका लाभ लगभग लगभग फिक्स रहेगा यदि उत्पादन बढ़ता रहता है तो। तो इस तरह से कथन और कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी करते हैं। आंसर होगा सी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। I hope आपने भी यही प्रश्न जो है कि ऑप्ट आंसर ऑप्ट किया होगा। वियतनाम के संदर्भ में अब असत्य कथन का आपको चयन करना। यहाँ का सबसे बड़ा नगर है जो हो ची मिन्ह सिटी है। अब आपको पता होगा यह विश्व का तेरहवां सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है और यहाँ की 85% जनसंख्या बौद्ध धर्म को मानने वाली। सी ऑप्शन है आपके पास कि यहाँ 1980 के दशक में डोई मोई की नीति अपनाई गई थी। ऑप्शन डी है कि नॉमिनल जीडी में जीडीपी में इसका जो स्थान है वह ग्यारहवां है। और आपको क्या चुनना है, असत्य कथन। तो असत्य कथन चुन लीजिए, आपके स्क्रीन पर सभी विकल्प दिखाई दे रहे हैं। अगर आप जो है कि इसके विकल्प को आपने जो है कि चुन लिया होगा, अगर आंसर है आपका डी तो बिल्कुल सही है, क्योंकि इसका अगर हम जीडीपी के हिसाब से देखें तो इसका जो स्थान है वो पैंतालीसवां आता है, ना कि ग्यारहवां आता है। तो स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। अब उसके हमको चुनना था असत्य कथन, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। बाकी यहाँ पर 1980 के दशक में डोई मोई की नीति अपनाई गई थी, बिल्कुल सही है। 1986 में यहाँ पे अपनाई गई थी, तो दशक कौन सा हुआ, 1980 का दशक। और इसके द्वारा क्या किया गया था, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित किया गया था। कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर, फिजिकल और सोशल दोनों प्रकार का। और यही कारण है कि वहाँ पर स्किल्ड लेबर के साथ साथ वहाँ का जो पूरा चेन है, सप्लाई चेन है, वो भी काफ़ी विकसित हुआ है। यह सर तेरहवां सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है और 85% जनसंख्या बौद्ध धर्म को मानने वाले, बिल्कुल सही है। और हो मिन चिन सिटी इसका क्या है, सबसे बड़ा नगर है, ये भी सही है। तो आपका ऑप्शन कौन सा गलत हुआ, और जो है कि डी, और यही हमें असत्य कथन क्या करना था, चुनना था। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। कमोडिटी मार्केट्स आउटलुक के संदर्भ में अब निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। इसे विश्व बैंक द्वारा वर्ष में दो बार अप्रैल अक्टूबर माह में जारी किया जाता है, आपको पता होगा। इसमें ऊर्जा, कृषि, उर्वरक, धातु आदि कमोडिटी शामिल होते हैं। कथन तीसरा है, आउटलुक के अनुसार वर्ष 2020 में धातु की मांग में 13% की कमी आ सकती है। अब देखिए आपको चुनना है असत्य कथन। अब पहले कथन सभी आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, आप डिसाइड कर लीजिए कौन सा जो है कि कथन आपको असत्य दिखाई दे रहा है और उसमें से आप विकल्प अपने आप चुन लेंगे। तो अगर आपने आंसर टिक किया है सी, कोई नहीं, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि सभी स्टेटमेंट क्या है, सही है। इसको सही बात है, अप्रैल अक्टूबर माह में जारी किया जाता है। अभी जो जारी किया गया है वो अप्रैल माह वाला है। इसमें ऊर्जा, कृषि, उर्वरक, धातु आदि कमोडिटी को शामिल किया जाता है, ये भी सही है। और इसमें यह भी बताया गया है कि वर्ष 2020 में धातु की मांग में लगभग 13% की कमी आ सकती है। तो सभी स्टेटमेंट सही है, इसका मतलब कोई भी कथन क्या है, असत्य नहीं है। तो यह भी इसका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है वह है आपके लिए स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व के संदर्भ में आपको कथनों पर क्या करना है, विचार करना है। अब आपको पता चल ही गया होगा स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व क्या होते हैं। चलिए कथन एक है, चीन के पास 550 मिलियन बैरल की कैपेसिटी है, इसी कारण इसमें भारत से 10 गुना अधिक तेल रिजर्व कर लिया है। अब आपको पता होगा कि भारत से क्या 10 गुना इनके पास कैपेसिटी है। और कारण जो है इसका बताया गया है, भारत ने एसपीआर अर्थात स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व का निर्माण बहुत पहले कर दिया था, लेकिन गठबंधन की सरकारों के कारण इसमें क्या हुआ है, विलंब हुआ है। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको जो है कि कथन और कारण पर विचार करना है। तो देखिए एक विकल्प आपके पास ए है कि कथन और कारण दोनों सही हैं, बी विकल्प है दोनों गलत हैं, तीसरा जो विकल्प है कथन कारण दोनों सही है लेकिन कारण जो है कि कथन की व्याख्या नहीं कर पाता, तीसरा है कथन सही है कारण नहीं। I hope आपने डिसाइड कर लिया होगा। तो अगर देखिए आप इसका जो है कि दोनों को आ, अगर आप इसमें देखें तो यह आपके दोनों स्टेटमेंट क्या हैं, गलत हैं। ये इसका कारण यह है कि चीन के पास 550 मिलियन बैरल की कैपेसिटी है, बिल्कुल सही है, लेकिन इंडिया से ये दस ही गुना ज़्यादा नहीं है, इसने दस ही गुना ज़्यादा तेल नहीं भरा। यह हमारे इंडिया का जो आपका इस पे जो है कि स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व के जो कैपेसिटी है वह थर्टीन नाइन मिलियन अर्थात 40 मिलियन से भी, 40 मिलियन बैरल से भी कम है, 39 मिलियन बैरल है। तो इसके हिसाब से 550 क्या होता है, बहुत ज़्यादा। और यह पूरा अपना जो है कि 550 जो मिलियन बैरल है ये लगभग लगभग फुल कर चुका है। इंडिया का कैपेसिटी ही 39 मिलियन बैरल है और इसने अभी लगभग आधा अपना रिजर्व भरा है। तो इस तरह से क्या है, दोनों स्टेटमेंट ये क्या होते हैं आपके गलत होते हैं। आंसर होगा आपका जो है कि बी। आगे बढ़ते हैं और फिर अगला जो प्रश्न है, निम्न में से किन राज्यों में स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व नहीं है, एसपीआर किसमें नहीं है आपको बताना है। ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। ये प्रश्न थोड़ा सा आसान है लेकिन फिर भी इंटरेस्टिंग है। अब देखिए एक एक करके विचार करते हैं। कर्नाटका में है, मंगलोर और पादुर कर्नाटका में पाए जाते हैं। तो आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम में है, उड़ीसा में चांदीखोल में जो है कि एसपीआर है, पश्चिम बंगाल में नहीं है। तो आपका आंसर क्या होगा यहाँ पर, पश्चिम बंगाल। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर अब आपको विचार करना है। इसको भी आपने सुना होगा, इसको आपने पढ़ा ही है कुछ समय पहले। इस इंडेक्स को रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर नामक एक गैर सरकारी संगठन द्वारा जारी किया जाता है, आपको पता होगा। यह प्रति वर्ष 180 देशों को शामिल करके जारी किया जाता है, अब आपको पता होगा। भारत 2019 के अपेक्षा दो अंकों की बढ़ोतरी कर एक सौ बयालीसवें स्थान पर पहुंच गया है, जो अभी रिपोर्ट आई उसके हिसाब से। अब उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। आपके पास विकल्प हैं एक और तीन, बी है और विकल्प जो है दो और तीन, सी है एक और दो। आपको लग रहा होगा कि जो है कि मैं जल्दी जल्दी पूछ के आपको कंफ्यूज कर रहा हूँ, तो देखिए एग्जाम हॉल में जितने हम लोग तेज़ी से बढ़ रहे हैं इससे कम समय होता है, क्योंकि यहाँ पे तो वह टॉपिक है जो अभी आपने एक हफ्ते में पढ़े, वहाँ पे प्रश्न क्या होते हैं काफ़ी कठिन होते हैं और आपको बहुत तेज़ी से डिसीजन लेने होते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, आपका सी विकल्प सही है, एक और दो स्टेटमेंट सही है। देखिए यह इस इंडेक्स को रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर नामक गैर सरकारी संगठन द्वारा जो है कि जारी किया जाता है, बिल्कुल सही है। इसका जो स्थापना हुई थी 1985 में फ्रांस में हुई थी, नॉन प्रॉफिट है संस्था है। उद्देश्य क्या है, नागरिक अधिकारों की रक्षा करना, और नागरिक अधिकारों की रक्षा के लिए क्या किया जाता है, मीडिया की भूमिका देखी जाती है, इसलिए जारी किया जाता है। पहला स्टेटमेंट सही है। 180 देशों को शामिल किया जाता है, बिल्कुल सही है। इसमें जो तीसरा स्टेटमेंट है यह गलत है कि दो अंकों की बढ़ोतरी कर भारत एक, ये बढ़ोतरी नहीं हुई है, हम क्या हुए हैं, हमारी रैंकिंग खराब हुई है। तो इस तरह से ये स्टेटमेंट तीसरा गलत है, इसलिए आपका जो सही स्टेटमेंट है एक और दो सही हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में निम्न में से किन किन आधारों पर जारी किया जाता है, अर्थात इसके कौन कौन से पैरामीटर्स हैं उनको। तो पहला है प्लुरलिज्म, बहुलवाद, मीडिया इंडिपेंडेंस अर्थात मीडिया कितना स्वतंत्र है, ट्रांसपेरेंसी कितनी है, एब्यूज कितना है, और लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क उस किसी देश का कैसा है जिसके वजह से प्रेस का फ्रीडम प्रभावित हो सकता है।
अब सही कोड का चयन करना है, किन किन आधारों पर जारी किया जाता है। I hope आपके सामने पूरा है, अब आप देख लीजिए कि किन किन आधारों पर सही कोड का आपको चयन करना है। तो अगर आपने आंसर चुना है डी एक दो तीन चार पाँच, अर्थात ये जितने आधार बताए गए हैं सभी आधारों के आधार पर क्या किया जाता है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया जाता है। जिसमें प्लुरलिज्म बहुलवाद का मतलब यह है कि आखिर मीडिया कितने जो है कि विचारों को, कितने समूहों का प्रतिनिधित्व कर रही है, मीडिया स्वतंत्र है या कुछ उसको राज घराने चला रहे हैं, ये मीडिया इंडिपेंडेंस में आ जाएगा। ट्रांसपेरेंसी का मतलब है कि मीडिया कितना छुपाता है कितना बताता है। एब्यूज का मतलब है किसी पत्रकार के साथ क्या व्यवहार हो रहा है। लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क का मतलब है क्या वहाँ के जो कानून है वह जो है कि सेंसरशिप लगाते हैं या मीडिया को स्वतंत्रता प्रदान करते हैं, इसका क्या किया जाता है, परीक्षण किया जाता है। खैर I hope आपने भी आंसर डी ही चुना होगा और सभी को विकल्पों को आपने सही माना हो। अगला प्रश्न है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अब आपको चयन करना है, विश्व में प्रतिवर्ष रक्त अभाव के कारण लगभग 2.8 लाख महिलाओं की मृत्यु हो जाती है, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा है अस्पताल में भर्ती 10 में से 2 व्यक्तियों की रक्त की आवश्यकता पड़ती है। हालांकि ये रिपोर्ट जो आपको यह क्वेश्चन है ये किससे जुड़ा है कि covid 19 के कारण जो ब्लड की कमी हो रही उससे जुड़ा। अब आपको सही कथन को चुनना है, कौन सा कथन आपके लिए सही है। I hope आपने जो है कि चुन लिया होगा। तो केवल इसका जो पहला जो कथन है वह सही है, क्योंकि 10 भर्ती करने वाले भर्ती होने वाले व्यक्तियों में से एक व्यक्ति को क्या कर पड़ती है, रक्त की आवश्यकता पड़ती है, ना कि दो व्यक्तियों को। और दूसरा जो पहला स्टेटमेंट है कि 2.8 लाख महिलाओं की मृत्यु हो जाती है, बिल्कुल सही। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है कि अगर हम ब्लड डोनेट करें, ब्लड की मात्रा बढ़ाएं, तो प्रसव के दौरान महिलाओं को बहुत बड़ी मात्रा में रक्त की ज़रूरत पड़ती है और रक्त को आपूर्ति करके हम उनको क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो है स्टेटमेंट पहला क्या है, सही। आगे बढ़ते हैं, मानव इतिहास की पहली वैश्विक महामारी कौन सी मानी जाती है, यह आपको बताना है। ऑप्शन है black death, Justinian plague, Spanish flu और स्वाइन फ्लू। I hope आपके लिए तो काफ़ी आसान रहा होगा, तो आपने बी आंसर चुना होगा, जस्टिनियन जो है कि प्लेग। आपको पता है 541 एडी में यह आया था, तो सबसे पहला मानव इतिहास में जब लिखित जो मानव इतिहास माना जाता है उसमें सबसे पहला यह माना जाता है। और इसके बाद जो है कि जो बीमारी आई थी वह थी ब्लैक डेथ, उसके बाद जो तीसरा था वह था आपका स्पेनिश फ्लू, और जो चौथा था वह स्वाइन फ्लू। तो कहीं ना कहीं जस्टिनियन प्लेग क्या है पहला आपकी वैश्विक महामारी मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर अब आपको फिर से विचार करना है। स्पेनिश फ्लू को एच वन एन वन के नाम से जानते हैं, आपको पता होगा।
स्पेनिश फ्लू को the influenza pandemic of 1980 भी कहा जाता है। देखिए आप डिसाइड करिए, स्पेनिश फ्लू स्पेन से विश्व में फैलने के कारण इसका नाम स्पेनिश फ्लू पड़ा है। स्पेनिश फ्लू को फॉरगेट, फॉरगेटन पेंडेमिक भी कहते हैं। अब आपको क्या करना है, सही कथनों का चयन करना है। I hope आपने सही कथन चयन कर लिया होगा। अगर एक एक करके इन कथनों की हम व्याख्या करें तो स्पेनिश फ्लू को एच वन एन वन के नाम से जानते हैं, बिल्कुल गलत है। Spanish flu H one N one virus के वजह से फैला, यस जो है कि स्टेटमेंट होता तो ठीक होता। तो इस तरह से पहला स्टेटमेंट क्या हुआ, गलत हो गया। दूसरा है स्पेनिश फ्लू को the flu, the influenza pandemic of 1918 कहा जाता है, ये सही है क्योंकि जो फ्लू की जो बीमारी होती है उसमें इन्फ्लुएंजा की तरह के सिम्टम्स दिखाई देते हैं और इसके वजह से काफ़ी लोगों की मृत्यु हो गई थी। इसी के कारण जो है कि the influenza pandemic of 1980 कहा जाता है, स्टेटमेंट सही है। तो पहला गलत हो गया, दूसरा सही। तीसरा स्टेटमेंट क्या है, स्पेनिश फ्लू स्पेन से विश्व में फैलने के कारण यह नाम पड़ा, यह नहीं है, बिल्कुल गलत है। दरअसल क्या था, उस समय फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था और स्पेन किसी देश में शामिल नहीं था, तो वहाँ की मीडिया स्वतंत्र थी। तो उसने क्या किया, स्पेनिश फ्लू पर लिखना प्रारंभ किया, काफ़ी कुछ लिखा। इसके कारण वहाँ अन्य जो देश थे जो युद्ध में उस समय बिजी थे और साथ ही साथ वो स्पेन पर गलत आरोप लगा रहे थे कि यह गलत सूचना है, इसी कारण उन्होंने कहा कि यह स्पेनिश फ्लू है जो स्पेन के द्वारा फैलाया जा रहा है, जो कि हकीकत नहीं था। तो स्टेटमेंट तीसरा जो है कि क्या है आपका गलत है। चौथा, स्पेनिश फ्लू को फॉरगेटन पेंडेमिक कहा जाता है, बिल्कुल सही है। ये इसलिए फॉरगेटन पेंडेमिक कहा जाता है कि ऐसी बीमारी थी क्योंकि यह वर्ल्ड वार के फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान हो रही थी, तो हमारा जो पूरा फोकस था वो प्रथम विश्व युद्ध पर था। इसको हमने विश्व युद्ध के कारण इस पर ध्यान नहीं दिया, लेकिन इसमें काफ़ी बड़ी जनधन की हानि हुई थी, लाखों लोगों की मृत्यु हुई थी और इसके कारण कहा जाता है कि इस बीमारी को हमें भूलना नहीं चाहिए था, लेकिन हम लोग क्या किया, भूल गए। तो इस तरह से स्टूडेंट आपको क्या पता चला, इसमें दूसरा और जो चौथा ऑप्शन है वह सही है और बाकी क्या है, गलत है। तो आपका बी विकल्प बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं और वह है कच्चे तेल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर अब आपको विचार करना है। यह हाइड्रोकार्बन के मिश्रण हैं, जिन चट्टानों में यह पाए जाते हैं उनमें सबसे नवीन जो चट्टानें हैं वह एक मिलियन वर्ष पुरानी हैं, आपको पता होगा। कथन दो है, एच एफ ओ सबसे उच्च गुणवत्ता का कच्चा तेल है। कथन तीन है, ब्रेंट क्रूड सर्वाधिक व्यापार किया जाने वाला तेल है। चलिए अब असत्य कथन का आपको क्या करना है, चयन करना है। I hope आपके लिए काफ़ी यह जो है कि आसान होगा। तो देखिए एक एक करके हम इसको व्याख्या करते हैं। जो पहला है कि हाइड्रोकार्बन का मिश्रण, बिल्कुल सही है, कार्बन और हाइड्रोजन का मिश्रण होता है। जिन चट्टानों में पाए जाते हैं उनमें सबसे नवीन चट्टानें एक मिलियन वर्ष पुरानी है, बिल्कुल सही है। हालांकि 600 मिलियन पुरानी चट्टानों में पाए जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसी जगहें हैं जहां पर अभी लगता है कि यह मिट्टी तो अभी बनी है उसमें ही पाए गए हैं, लेकिन वो भी क्या है, एक मिलियन वर्ष पुराने हैं। अर्थात ऐसा नहीं हुआ है कि एक हज़ार वर्ष किसी कोई चीज़ दब गया उससे क्या है पेट्रोल बन जाए, ये बिल्कुल संभव नहीं है। अर्थात ये पुरानी चट्टानों में पाए जाते हैं और जो सबसे नवीन चट्टानें हैं वो भी क्या है एक मिलियन वर्ष पुरानी है। स्टेटमेंट पहला सही है। दूसरा है एच एफ ओ जो है कि ये भारी जो है कि कच्चा तेल इसको बोला जाता है, हाई जो है कि फ्यूल ऑयल बोला जाता है। तो यह जो कि सबसे उच्च गुणवत्ता वाला का कच्चा तेल है, ये बिल्कुल नहीं। आपने एक चीज़ देखा होगा ना कि जो रोड बनाने के लिए जो ब्लैक कलर का जो डामर होता है, तो जो डामर होता है ना उसी को एच एफ ओ बोलते हैं, तो वह भारी होता है। और जो ऑयल जितना भारी होता है उसमें जो कि क्षमता होती है जलने की उतनी कम होती है। तो यह कथन क्या है आपका गलत है। तीसरा जो कथन है ब्रेंट क्रूड सर्वाधिक व्यापार किया जाने वाला कच्चा तेल है, बिल्कुल सही है। विश्व का लगभग टू बाई थर्ड जो क्रूड तेल होता है ब्रेंट क्रूड के अंतर्गत आता है। तो इस तरह से अगर हमको असत्य कथन चुनना है तो सिर्फ कथन दो क्या है हमारा गलत है, बाकी सब सही क्या है सही है। तो हमें असत्य कथन चुनना तो हमारा विकल्प क्या होगा बी। आगे बढ़ते हैं और वह है ब्लैक डेथ की महामारी के संदर्भ में अब आपको असत्य कथन का चयन करना है। तो देखिए यह बीमारी उन्नीस सौ, सॉरी, तेरह सौ चालीस के दशक में चीन से यूरोप पहुंची थी, आपको पता होगा। इससे यूरोप की आधी आबादी समाप्त हो गई थी। इस बीमारी के बाद यहूदियों का उत्पीड़न प्रारंभ हुआ था। इस बीमारी का प्रभाव पूरे पाँच माह रहा। अब आपको असत्य कथन का चयन करना है, एक एक करके कथन को देखिए। यह बीमारी 1340 के दशक में चीन से यूरोप पहुंची थी, बिल्कुल सही है, क्योंकि चीन में लोहे 1330 के बाद ही कई बार यहाँ पर जो है कि प्लेग के घटनाएं हुई और धीरे धीरे पहले तो वहीं पर सिमटी रहीं, लेकिन उन्नीस सौ, सॉरी, तेरह सौ चालीस के दशक में जब वहाँ पे यह बीमारी फैली तो उससे वह चीन से बाहर चले गई। दरअसल उस समय चीन का जो सिल्क रूट था जिसके माध्यम से यूरोप तक व्यापार होता था, तो जब यहाँ से कुछ जहाज के सामान के माध्यम से, चूहों के माध्यम से यह बीमारी पहले क्रीमिया प्रायद्वीप जो यूक्रेन का क्षेत्र वहाँ पहुंची और यूक्रेन से जहाज़ों के माध्यम से जब सामान लाद कर ले जाया गया इटली और जो है कि भूमध्य सागर के देशों में, तो वहाँ पहुंची। तो इस तरह से यह चीन से यूरोप पहुंची थी, बिल्कुल सही है। इससे यूरोप की आधी आबादी समाप्त हो गई थी, बिल्कुल सही है। और इसीलिए इसको ब्लैक डेथ इतना डरावना जो है कि आ, माना जाता है। इस बी-, इस बीमारी के बाद यहूदियों का उत्पीड़न प्रारंभ हुआ। जी हाँ, यही वो स्टार्टिंग पॉइंट होता है जहाँ से एक गैप बढ़ता है, यहूदियों के इसके लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाता है। अब उस समय जिस कारण से भी ठहराया गया हो यह उनका है, चूँकि काफ़ी पुरानी घटना है। और इस बीमारी का प्रभाव पूरे पाँच माह नहीं रहा, पूरे पाँच साल रहा। तो इस तरह से यहाँ पर साल अगर होता है तो स्टेटमेंट डी सही होता, लेकिन चूंकि यहाँ पर माह कर दिया गया तो इस तरह से आपका डी जो विकल्प है वह क्या है, गलत। आप एक चीज़ समझ पा रहे होंगे कि जो भी टॉपिक आपने पढ़ा इस प्रकार के जैसे प्रश्न आए तो जैसे केवल एक बीमा एक जो है कि विकल्प क्या हुआ आपका गलत हुआ, इसका मतलब है तीन क्या हुआ सही हुआ, तो वह जो तीन सही हुए वह आपकी जानकारी को दोबारा क्या कर रहे हैं, रिवाइज करा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं।
कोड़े मारने की सजा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये तो देखिए आज ही आपने वीडियो देखा, उसी से प्रश्न है। यह सिर्फ सऊदी अरब में प्रचलित था, आपको पता होगा। सऊदी अरब के संविधान में कुछ अपराधों के लिए इसका प्रावधान था। कथन तीसरा है, भारत में प्रथा कभी प्रचलित में नहीं रही है। अब आपको सत्य कथन का कोट का क्या करना है, चयन करना है। आप जो है कि चयन कीजिए। तो देखिए एक एक करके हम कथनों पर विचार करें तो यह सिर्फ सऊदी अरब में प्रचलित था, बिल्कुल गलत है। यह इंग्लैंड में भी प्रचलित था, जैसा कि मैंने बताया वहाँ पे तो कानून लाया गया था जिसको 1948 में वहाँ से फिर हटाया गया। जो है कि अमेरिका में जो दास व्यापार होता था, प्रथा होती थी, उसके कारण वहाँ पर प्रचलित था। और इंडिया में भी और इंडिया में, ऑस्ट्रेलिया में भी जब हम लोग क्या थे, उपनिवेश थे, तो उस समय कोड़े मारने की घटनाएं होती थी। और इंडिया में जब हम उपनिवेशवाद के दौर से गुजर रहे थे तो उस समय यह प्रथा प्रचलित की गई थी। तो इस तरह से जो है कि आपका ये जो तीसरा कथन है ये भी जो है कि गलत है, और साथ ही साथ जो है कि पहला कथन ये भी गलत है। सऊदी अरब के संविधान में कुछ अपराधों के लिए इसका प्रावधान तो संविधान में नहीं, वहाँ सऊदी अरब में क्या शरीयत कानून चलता है और उसके आधार पे जो है कि सजा दी जाती है। तो शरीयत के अनुसार कानून चलाना, संविधान के अनुसार कानून चलाना नहीं है। तो इस तरह से सत्य कथन का अगर हम चयन करेंगे तो इसमें से कोई भी कथन सत्य नहीं है, आंसर होगा डी। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, प्रोजेक्ट चेतक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर अब आपको विचार करना है। यह प्रोजेक्ट बी आर ओ का है, अर्थात बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का है। इस प्रोजेक्ट के तहत रावी नदी पर एक पुल बनाया गया है, आपको पता होगा। इस प्रोजेक्ट के तहत पंजाब एवं हरियाणा में बी आर ओ द्वारा निर्माण किया जाता है, आप डिसाइड करिए। कासोवाल इंक्लेव के निर्माण के साथ ही यह प्रोजेक्ट बंद कर दिया गया है। आपको क्या करना है, इसमें से जो है कि असत्य कथन का जो है कि चयन करना है। अब आप बताइए कौन सा कथन इसमें आपको असत्य लग रहा है। तो अगर आप डी विकल्प चुने हैं कि कासोवाल इंक्लेव के निर्माण के साथ ही ये प्रोजेक्ट बंद कर दिया गया है, तो यह बिल्कुल सही है। ऐसा कुछ नहीं हुआ है, दरअसल एक क्षेत्र डिवाइड किए गए हैं और यह जो आपका प्रोजेक्ट चेतक है यह किससे संबंधित है, आपका पंजाब और उसके निकटवर्ती जो हरियाणा राजस्थान का लगा हुआ क्षेत्र है, इसमें जो भी निर्माण हो रहे हैं या जो निर्माण होंगे वह सब प्रोजेक्ट चेतक के तहत आएंगे। तो इस तरह से कोई यह प्रोजेक्ट बंद नहीं किया गया है, तो यह आपका गलत इसमें। बाकी सही सही है कि पंजाब हरियाणा बीआरओ द्वारा निर्माण किया जाता है, बिल्कुल सही है। इस प्रोजेक्ट के तहत रावी नदी पर एक पुल बनाया गया है, बिल्कुल सही है, क्योंकि रावी नदी में जब पानी बढ़ता था तो हम इस इंक्लेव के जो है कि जो हमारा जो कासोवाल इंक्लेव था यहाँ तक नहीं पहुँच पाते, इसके लिए बनाया गया। यह बीआरओ का प्रोजेक्ट है, 1960 में बीआरओ बना था, उसका जिम्मेदारी क्या थी, बॉर्डर के एरिया को मजबूत करना, और उसी के तहत इसने ये किया। I hope आपका जो कि जितने भी मैंने प्रश्न आपके साथ शेयर किए उसमें से सभी प्रश्न आपके सही हो रहे होंगे। अगर थोड़ा सा कष्ट करने का मन करे तो ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपके कितने प्रश्न जो है कि सही हुए। तो स्टूडेंट इतना ही रखते हैं। Thank you so much.